साथियों नमस्कार, Novel Videos में आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, जैसा कि जो हमारे स्टूडेंट हैं, चाहे वो कक्षा 10 के विद्यार्थी हों या कक्षा 12 के हों, सभी विद्यालयों में क्या है कि गवर्नमेंट की तरफ से एक परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम चलाया जा रहा है। यानी कि जो परीक्षाएँ होने वाली हैं, बोर्ड एग्ज़ाम होंगे आपके, यानी कक्षा 12 और कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए खास तौर से महत्वपूर्ण है। उस विषय पर चर्चा होनी है। प्रधानमंत्री जी खुद स्वयं बच्चों से चर्चा करेंगे। तो इसमें सभी विद्यार्थियों के पंजीकरण विद्यालय के द्वारा या सेल्फ में कराए जा रहे हैं, ठीक है। शिक्षक भी कर सकते हैं, गार्जियंस हैं यानी अभिभावक जो हैं, माता-पिता हैं बच्चे के, वो भी अपना पंजीकरण कर सकते हैं इसमें। और विद्यार्थियों को तो अनिवार्य है कि वो अपना पंजीकरण इसमें करा लें और उनको एक सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मिलता है और वो मैं दिखा दूंगा किस तरह का आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। लेकिन क्या है कि कुछ विद्यार्थी जो है अपना रजिस्ट्रेशन स्वयं नहीं कर पा रहे हैं, किसी कारणवश उनको दिक्कत आ रही है। तो इसी लिए मैंने ये सोचा कि आप सभी के लिए मैं ये वीडियो बना दूं कि किस तरह से आप अपना पंजीकरण जो है परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में करा सकते हैं, ठीक है। तो इसके पंजीकरण की जो डेट है, लास्ट डेट है, वो 12 जनवरी 2024 है, यानी 12 जनवरी तक आप इसमें पंजीकरण करा सकते हैं। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इस पर रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। तो चलिए, मैंने इस समय गूगल का पेज खोला हुआ है और यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने टाइप भी कर रखा है। क्या टाइप कर रखा है? pareeksha par charcha 2024 मैंने डाला हुआ है, ठीक है। इसको डालते ही गूगल में आप यहाँ पे सर्च बटन है, इस पर आप क्लिक करेंगे और सर्च होकर के जो पहला हमारा एक पेज आ रहा है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे पहला जो हमारा पेज आ रहा है, इसको आपको क्लिक नहीं करना है और दूसरे वाले पेज पे आपको क्लिक करना है। यानी यहाँ पर जो साइट दे रखी है secure dot my G O V dot in, ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो मैं इस पर ऑलरेडी क्लिक कर देता हूँ। थोड़ा सा प्रोसेस होगा, ये पेज आपके सामने खुल करके आ रहा है। तो सबसे पहला पेज आप देख पा रहे होंगे, परीक्षा पे चर्चा इस तरह से दे रखा है, लोगो भी बना हुआ है। और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे की तरफ बढ़ते जाएंगे तो यहाँ पर पूरी डिटेल्स आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से दो चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, एक तो पार्टिसिपेट नाउ सर्वर 2 है और सर्वर 2 है। आ, बताना चाहूँगा कि स्टार्टिंग में क्या था कि आ, जो इस साइट है इस पर काफ़ी लोड आ रहा था, साइट सही से चल नहीं रही थी, तो इसलिए पंजीकरण काफ़ी कम संख्या में हो पा रहे थे। लेकिन अब जो है सर्वर बदल दिया गया है, तो आपका पंजीकरण बहुत ही आसानी से हो जा रहा है, तो आप ट्राई कर सकते हैं। तो मैं बता देता हूँ, तो यहाँ पर सबसे पहले जो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर ये लिखा हुआ है pareeksha par charcha 2024, इस पर ही हमको क्लिक करना है। तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ये वेबसाइट दूसरे एक लिंक पेज पे खोल देती है और यहाँ पर देखिए लॉगिन विथ ओटीपी दे रखा है। क्या दे रखा है? लॉगिन विथ ओटीपी। दूसरा है पार्टिसिपेट नाउ, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको क्या करना है, लॉगिन विथ ओटीपी करना है। तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करते ही यहाँ पर क्या पूछेगा कि योर नेम, यानी फुल नेम जो आपका है, यानी स्टूडेंट जो भी है वो अपना नाम यहाँ पर डालेंगे, जो भी आपका विद्यालय में लिखा हुआ नाम है वो यहाँ पे आपको डालना है। दूसरा यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है या ईमेल आईडी भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मोबाइल नंबर पे डालेंगे तो ज़्यादा आसान रहेगा, आपको ओटीपी डायरेक्टली मिल जाएगा। लेकिन ईमेल आईडी जैसे किसी के मोबाइल में नहीं लॉगिन है, नहीं खुल पा रही है, तो आपको ओटीपी प्राप्त करने में दिक्कत होगी। तो यहाँ पर आ, मैं सजेशन करूँगा कि आप जो है यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, कोई भी मोबाइल नंबर आप डाल दीजिएगा जिस पर कि ओटीपी आपको मिल जाए, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ, ठीक है। मैं आपको नाम यहाँ पर डाल करके दिखा देता हूँ। तो इस तरह से मैंने मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर दिया है, ठीक है। ये आप नाम लिखा हुआ है विद्यार्थी का और मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया है। मोबाइल नंबर एक एग्जाम्पल के तौर पे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है। तो यहाँ पर जैसे ही नीचे आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है लॉगिन विथ ओटीपी, तो इस बटन पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे आ जाता है और ये ओटीपी यहाँ पर आपको डाल देना होता है, ठीक है। इंटर ओटीपी लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डाल देना है। और उसके बाद में देखिए यहाँ पर आपका लिखा हुआ है सबमिट बटन है, तो सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं चलिए सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। तो सबमिट बटन, तो जैसे ही मैं सबमिट बटन पर क्लिक करता हूँ, ओटीपी डालने के बाद में ये पेज हमारे सामने खुल करके आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर स्क्रीन पर आप सामने देख पा रहे होंगे, यहाँ पर पार्टिसिपेट नाउ लिखा हुआ है, ठीक है। इस बटन पर आपको अब क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और जैसे क्लिक करते हैं एक नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन ऑटोमेटिक हो जाता है और ये पेज आपके सामने आ जाता है। चाहे तो इस पेज पर जाने के लिए आप पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं, जैसे पार्टिसिपेट नाउ यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप थोड़ा सा नीचे की तरफ ले जाएंगे तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि आपको यहाँ पर एक बटन दिख रहा होगा स्टूडेंट सेल्फ पार्टिसिपेशन, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे सबमिट बटन है, इस सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही सबमिट बटन पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर सबमिट बटन लिख करके आ जाता है और you have successfully submitted, ठीक है, for PPC 2024 exam. तो यहाँ पर ये चूँकि मैंने कर रखा था रजिस्ट्रेशन आईडी पहले से, इस पेज से यहाँ पर ये आपको दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन आप घबराइए नहीं, यहाँ पर मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखा दूंगा कि किस तरह से यहाँ पर ये पेज आपके सामने खुल कर के आएगा भरने के लिए, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे जैसे मैंने ओटीपी सबमिट करता हूँ और उस सबमिट करने के बाद में यहाँ पर देखिए पूरा पेज आपके सामने खुल करके आ जाता है। इस पेज को आपको भरना है। तो यहाँ पे क्या-क्या डिटेल्स आपसे कही जा रही हैं भरने के लिए, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहला यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम आएगा, दूसरे कॉलम में आपका लास्ट नेम है, यानी कि जैसे कि किसी का नाम रमेश कुमार है तो पहले में रमेश लिखेंगे, दूसरे में कुमार डालेंगे, ठीक है। उसके बाद में जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पर रजिस्टर्ड कर रखी है वो ईमेल आईडी आपकी आ जाएगी, और ईमेल आईडी आपसे आपने रजिस्टर्ड नहीं किया है, मोबाइल नंबर से किया है तो मोबाइल नंबर यहाँ पर लिख करके आपका आएगा, ठीक है। तो मैंने ईमेल आईडी से यहाँ पर जनरेट किया हुआ तो ईमेल आईडी लिख करके आ रही है। फिर यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद में ऊपर बढ़ेंगे, यहाँ पर आपका जेंडर आएगा, मेल फीमेल आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में क्लास सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। क्लास के बाद में आपका एड्रेस पूछा जाएगा तो एड्रेस आप डाल दीजिएगा। और एड्रेस के बाद में यहाँ पर ऊपर बढ़ेंगे तो आपका यहाँ पर स्कूल का नेम आएगा, कौन सी बोर्ड में आप रजिस्टर्ड हैं वो आएगा यहाँ पर, फिर उसका एड्रेस आएगा, फिर कंट्री आपकी लिख करके आ ही रही है। उसके बाद में आप अपना स्टेट चुनेंगे, किस राज्य से आप हैं। उसके बाद में आपका ज़िला चुना जाएगा, डिस्ट्रिक्ट चुनेंगे। उसके बाद में उसका पिन कोड आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद में ये पांच क्वेश्चंस यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। पांच क्वेश्चन में आपको क्या करना है आप पढ़ लीजिएगा, और यहाँ पे जो भी आपको उचित आंसर लग रहा है, यहाँ पर एक दो तीन चार, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। इन चार ऑप्शन में से आपको कोई भी ऑप्शन जो है वो गोला यहाँ पर आपको टिक कर लेना है इस तरह से, चाहे पहला, दूसरा या तीसरा या चौथा, ठीक है। जो भी आपको उचित लग रहा है पढ़ करके आप देख लीजिएगा और उस गोले को आपको टिक कर दीजिएगा। ये मत आप सोचिएगा यहाँ पर हमारा कोई आंसर गलत हो रहा है, उसके नंबर आपको कट रहे हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप कोई भी गोला यहाँ पे कर सकते हैं, अपने अनुसार जो आंसर है वो दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर कुछ भी नहीं करना। लास्ट में आप देखेंगे यहाँ पर एक बॉक्स बना हुआ है, बॉक्स में चाहें तो आप कोई कमेंट यहाँ पर क्वेश्चन कोई छोड़ सकते हैं, क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं तो वो आप हिंदी में या इंग्लिश में लिख सकते हैं। उसके बाद में डायरेक्टली यहाँ पर एक सबमिट बटन दिया हुआ है, ठीक है। तो सबमिट बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद में आपका ये जो pareeksha par charcha कार्यक्रम में रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद में एक यहाँ पर लिख कर के भी आएगा कि आप जो सर्टिफिकेट है अपना, पहले डायरेक्टली ये डाउनलोड हो जाता था तुरंत ही, लेकिन इस समय अभी कुछ साइट पर व्यस्तता है, काफ़ी लोड पड़ रहा है, काफ़ी सारे बच्चे जो यूपी के हैं वो रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, ऑल इंडिया में ये कार्यक्रम हो रहा है, pareeksha par charcha कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तो इस बेस से जो है आप यहाँ पर थोड़ा सा डिले होगा आपको सर्टिफिकेट मिलने में। तो बारह जनवरी की डेट जो आपके सामने शो करेगी, यानी बारह तारीख को ये सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद हो सकता है ये एड्रेस पर भी आपको पहुंचा दिया जाए, ठीक है। तो चलिए मैं पूरा प्रोसेस करके आपको बता देता हूँ भर करके किस तरह से ये आप ये करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे तो मैंने ये पूरा पेज जो है फिल कर दिया है और उसके बाद में मैं यहाँ पर जो है डायरेक्टली इसको सबमिट करने जा रहा हूँ। तो ये मैं सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। ये पूछेगा no change modification will be permitted after submission, यानी सबमिशन के बाद में यहाँ पर कोई भी आप बदलाव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार फॉर्म को कंप्लीट सबमिट करने से पहले अपने फॉर्म को एक बार अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा, कहीं पर कोई त्रुटि है तो आप उसको सुधार सकते हैं, उसके बाद में आप इसको सबमिट करेंगे। तो मैं ओके बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ओके बटन पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आपका जो है ये फॉर्म जो है डायरेक्टली सबमिट हो जाता है। इस तरह से आपके सामने स्क्रीन पर एक सूचना आपको यहाँ पर मैसेज बॉक्स में दे दी जाती है, यानी you have successfully submitted for PPC 2024, certificate will be available from twelfth January two thousand twenty four, यानी कि 12 जनवरी 2024 को ये सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। यानी कि जिस मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया है उसी ईमेल आईडी से आप फिर लॉगिन करेंगे या मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे तो इस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा डाउनलोड करने का, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। किस तरह का सर्टिफिकेट आपको मिलने वाला है वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये सर्टिफिकेट आप देख पा रहे होंगे, इस तरह का एक सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस रहा है आपके सर्टिफिकेट डाउनलोड करने तक का। तो।